नमस्कार मित्रों, लर्ण इजीन स्मार्ट में आपका स्वागते, डिक्टेशन स्टार्ट महोदे, राज समंध जीले के देवगड की घटना रोंगटे खड़े करने वाली है उस पर पेश इस्तगासे पर, अदालत ने यह कहते हुए प्रसंग्यान लेने से इनकार कर दिया की राज्य सरकार की ओर से पारित अध्यादेश के बाद मामले की सुनवाई नहीं की जा सकती यहां तक की पुलिस अधिक्षक तक ने उसे बेरंग लोटा दिया तब इसे न्याय कहा जाएगा अथवा हन्याय जबकी पीडित चात्र का आरोप है की पुलिस ने उसे निर्वस्त्र कर थाने में उल्टा लटकाया और पीटा राज सरकार द्वारा बनाए नए काले कानून की सच्चाई तो यही है और जब तक यह निरस्त नहीं हो जाता तब तक तो राज्य में अघोशित आपात काल ही माना जाएगा देवगड की घटना से एक तथ्य और भी प्रामानित हो रहा है की अध्यादेश एक और जहां मीडिया की अभिवेक्ती पर अंकुस लगा रहा है जो की लोकतंत्र के तीन पायों में सम्मिलित नहीं हैं वहीं दूसरी और नयपाली का और पुलिस के अधिकारों पर लगाया अंकुस्तो लोकतंत्र मूल भूत धाचे को ही ध्वस्त कर रहा है जनता को आज विधाई का और कारेपालिका से नहीं केवल नयपालिका से ही बड़ी उम्मीदे हैं नयपालिका को लेकर तो उचितम नयायाले एवं केंद्र सरकार में भी रसक सी लंबे समय से चल रही है उस पर यह काला कानून लोकतंत्र को उखाड फेंकने में निश्चित ही भूमी का निभाएगा नीचे की सारी अदालतें यदी इसी तरह अपरादियों के खिलाप सुनवाई से इनकार करती रहीं तब न्याय पालिका ठप नहीं हो जाएगी इसके खिलाप तो राजनितिक दल ही क्यों आमनागरिक के स्वर भी बुलंद होने चाहिए इस तरह के सरकार के फैसलों पर नयालयों को भी यथा सिग्र निर्ने करने चाहिए ताकी समाज में कराहट का वातावरन न बने देवगड की घटना सामने आने से पहले मंगलवार को राजस्थान हाई कोट की खंड पीट ने काला कानून के मामले में राज्य सरकार को चार दिसंबर तक का समय दिया है जब की कानून स्वत ही चार दिसंबर को निश्प्रभावी हो जाएगा कानून का मसोधा पड़ें तो साफ लिखा है की बिना सरकार की स्वीकर्ती के नयालय भी इस्तगासा मंजूर नहीं कर सकती और पुलिस भी केस नयालय में नहीं रख सकती क्या इसमें नयालय के समीधान प्रदत अधिकारों का हनन नहीं होता देवगड की घटना इस बात का सबूत है की नयालय हो या पुलिस मीडिया हो या आम आदमी अब किसी के पास कुछ नहीं है जो है वह काले कानून में ही है यह नहीं है की चार दिसंबर को काला कानून स्वत समाप्त हो जाएगा किन्तु यह गारंटी तब भी कहा है की सरकार इस अध्याधेश की पुन्द्रा वृत्ती नहीं करेगी बिहार में जब प्रेश बिल लाया गया था तब बार बार उसकी पुन्द्रा वरत्ती हुई थी तब डीपी वादवा ने उच्चतम नयाया लएके सामने मुद्दे को उठाया था की बार बार अध्याधेश के जरिये इस कानून को लाने पर रोक लगाई जाए हमें आसा करनी चाहिए की पांच दिसंबर को विस्तार से सुनवाई के दोरान माननिये नयाधीस सरकार को अध्याधेश की पुन्रा वरत्ती ना करने के लिए पाबंद भी करेंगे यह न्याई पालिका के लिये एक चुनोती भी है और एक अवसर भी होगा जब वह आपात काल जैसे कानून का भावी मार्ग भी बंद कर देगी यह कानून तो मीडिया ही नहीं पुलिस और नयाले के भी हाथ बांदने वाला है तब कहां रहेगा लोकतंत्र अध्याधेश का लेप्स हो जाना उसे गेर कानूनी अथवा सअ समवेधानिक नहीं बना देता इस बात पर बहस होनी चाहिए और हमेशा के लिए विदेयक को दफन कर देना चाहिए जनता की नजर में यह अध्याधेश आज भी असमवेधानिक है और कल भी रहेगा इस्टोब दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक जरूर करें और शेयर करके अपने दोस्तों तक पहुचाना ना वोलें धन्यवाद झाल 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 झाल